नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी MPPSC ने अपना कल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जो कि बहुत ही लंबे समय से पेंडिंग था। तो 2021 का नोटिफिकेशन फाइनली 2021 के अंत में डिक्लेयर हो चुका है, जिसका एग्जाम 2022 में होगा। तो क्या-क्या इससे जुड़ी हुई सारी जानकारियां हैं जो आपको पता होना चाहिए, क्या बदलाव किए गए हैं, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, जो आयु आपकी होनी चाहिए और सभी चीजों पर हम चर्चा करेंगे। तो बस आपसे एक ही निवेदन है, अंत तक बने रहिए, सारी इंफॉर्मेशन आपको क्लियर हो जाएगी। साथ ही WiNNERS Institute आपकी इस परीक्षा को लेकर कैसे मदद कर सकता है यूट्यूब के माध्यम से या अलग-अलग माध्यम से, उसके लिए भी कुछ अच्छे सरप्राइजेज हैं जो इस वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगा। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, और आप खुद ये नोटिफिकेशन MPPSC की वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हो, या फिर आप हमारी टेलीग्राम चैनल है the winners institute, उससे भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। दो नोटिफिकेशन कल निकाले हैं, जैसा आप जानते हैं, एक राज्य सेवा परीक्षा होता है, एक राज्य सेवा वन सेवा परीक्षा जो होता है। दो हमारे नोटिफिकेशन निकले हैं। तो मैं आपको जो राज्य सेवा परीक्षा है उसके बारे में आपको यहां पे जानकारी देने वाला हूं। देखिए, सबसे पहली चीज यहां से हम शुरू करते हैं। आपको यह पता हो जाना चाहिए कि एग्जाम कब है। तो आपकी जो परीक्षा है वो 24 अप्रैल 2022 को होने वाली है। आप जानते हैं पहले प्री होता है, फिर इंटर, मेंस होता है, फिर इंटरव्यू होता है। तो जो प्रीलिम्स है वो होगा 24 अप्रैल 2022 को। टोटल वैकेंसीज कितनी है, तो अगर द्वितीय श्रेणी राजपत्रित अगर वैकेंसीज देखी जाए, जैसे सबसे पहले होता है उप जिलाध्यक्ष यानी आपका डिप्टी कलेक्टर, तो इसकी टोटल कितनी वैकेंसीज हैं, इसकी टोटल 15 वैकेंसीज इसमें है और कैटेगरी वाइज यहाँ पे आप देख सकते हो। फिर आपका डीएसपी है जो 25 है। वाणिज्यिक कर विभाग में वाणिज्यिक कर अधिकारी जो कि आपका टू दो वैकेंसीज हैं, जिला पंजीयक, सहायक संचालक। तो अगर इन सब में देखें तो टोटल यहाँ पे 10 अलग-अलग प्रकार की भर्तियां हैं, सभी अलग-अलग दी गई हैं। और अगर तृतीय श्रेणी की हम बात करें जिसमें आपका नायब तहसीलदार, सहायक श्रम पदाधिकारी, मुख्य नगर पालिका अधिकारी, वाणिज्यिक कर निरीक्षक, उप पंजीयक, अगर इन सभी को हम मिला लें तो टोटल 283 वैकेंसीज हैं, जो कि पिछले साल से काफी कम है। लेकिन जो हमने और आपने हमेशा देखा है कि बाद में पदों में वृद्धि होती है, तो आने वाले समय में मोर देन 300 या 350 पद भी हो सकते हैं। लेकिन एज ऑफ now अभी की डेट में टोटल जो भर्तियां आपके सामने हैं वो कितनी है, 283 है। तो ये आपको यहां पे समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं महत्वपूर्ण तिथियों के बारे में। तो सबसे पहला विज्ञापन कब आया है, नोटिफिकेशन आया है 22 दिसंबर 2021 में, और इसके फॉर्म जो है वो 10 जनवरी 2022 से भरना स्टार्ट हो जाएंगे। अंतिम तिथि 9 फरवरी 2022 रहेगी और बाकी संशोधन अगर आपको करना है तो वो भी है। और सबसे इंपॉर्टेंट कि परीक्षा कब होगी, तो वो 24 अप्रैल को होगी, जिसकी जानकारी 15 दिन पहले ईमेल एसएमएस के माध्यम से आपको मिलेगी। एक छोटी सी बात आपको बता दूं मैं, MPPSC की तैयारी के लिए हमने यूट्यूब पर एक नई चैनल बनाई है जिसपे अब से MPPSC के हमारे जो विषय विशेषज्ञ हैं वो कक्षाएं लेंगे।
इस चैनल को हमने अभी क्रिएट किया है क्योंकि हम बहुत लंबे समय से सोच रहे थे कि हमें MPPSC को लेकर एक यूट्यूब पर बहुत अच्छी चैनल बनानी जहां हम बहुत अच्छा कंटेंट दे सकें। तो WiNNERS के जो अनुभवी शिक्षक हैं वो अब यूपी यूट्यूब पर MPPSC की बहुत अच्छी अच्छी क्लासेस लेने वाले हैं। पुराने प्रश्न प्रश्न पत्रों पर चर्चा, मुख्य परीक्षा को लेकर कई सारी चीजें, सिलेबस का आपको एक कंफ्यूजन होता है, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, रणनीति, ये सारी चीजों की चर्चा आज के बाद हम WiNNERS की MPPSC स्पेशल चैनल पर करेंगे। क्योंकि ये चैनल अभी बनी है तो शायद सर्च करने में ना आए, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक है, उस पर क्लिक करते ही आप इस चैनल से जुड़ जाएंगे। तो सब्सक्राइब इसको आप जरूर करिएगा, ये आपकी तैयारी को बहुत अच्छा बनाने के लिए ही एक प्रयास हमारे द्वारा किया जा रहा है। और MPPSC का WiNNERS की ऐप पे कंप्लीट कोर्स भी है जो ओनली वन ट्रिपल नाइन में प्री के हिसाब से आपको सारे विषय सारी सुविधाओं के साथ मिलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला हम देखते हैं, एक सवाल इसमें कई बच्चों का आता है कि क्या मध्य प्रदेश के बाहर या दूसरे राज्य के बच्चे इसके लिए आवेदन कर सकते हैं? तो जी हां, बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। मध्य प्रदेश के अगर बच्चे हैं तो उनके लिए रोजगार पंजीयन अनिवार्य है, अगर नहीं है तो उसको करवाइए, ये आपके लिए कंपलसरी रहेगा। और जब आपका पूरा यहाँ पे पता होगा तो आपको अपने जिले में इसके जो एग्जाम सेंटर हैं वो पूरे जिलों में हैं, पूरे हमारे मध्य प्रदेश के हर जिले में एग्जाम सेंटर रहेगा, तो आपको अपने जिले में ही परीक्षा देने का आ, मौका जो है इसमें मिल जाएगा। तो इसमें बाकी और कुछ नहीं है। जो अन्य प्रदेश के विद्यार्थी रहेंगे उनके लिए मध्य प्रदेश में मात्र चार सेंटर रहेंगे, इनमें से कोई दो विकल्पों में से एक उन्हें मिलेगा, तो दो विकल्प चुनने रहेंगे, indore, भोपाल, ग्वालियर, जबलपुर, इनमें से कोई भी दो आपको चुनने रहेंगे। और बाकी जो बच्चे हैं वो अपने अपने हिसाब से कोई भी अपना पसंदीदा जिला जो है उसको केंद्र अपना चुन सकते हैं। Now very important कि अगर आ, इसमें जो क्वालिफिकेशन है वो क्या है, तो अगर मैं राज्य सेवा परीक्षा की बात करूं तो इसके लिए जो क्वालिफिकेशन होती है वो सिंपल ग्रेजुएशन होती है। आपका अगर ग्रेजुएशन कंप्लीट है किसी भी विषय से तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर हम वन सेवा परीक्षा की बात करें तो उसके लिए आपको यह ध्यान रखना है कि उसके लिए साइंस का आपका बैकग्राउंड जरूर होना चाहिए। उसका एक अलग नोटिफिकेशन है जो मैं अलग से उसके लिए एक वीडियो बना दूंगा, तो ये आप चीज ध्यान रखिएगा। सिंपल आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, बस ये ध्यान रखना है। एक यहां पे लाइन बहुत अंडरलाइन करी हुई है जो बहुत सारे बच्चों का डाउट होता है, मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख तक आपका स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण हो जाना चाहिए समचक समकक्ष। मतलब यदि आपका फाइनल ईयर रनिंग है और आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो भर सकते हैं, लेकिन जो मेंस का आपका एग्जाम होगा, मुख्य परीक्षा के लिए अप्लाई करने की जो अंतिम तिथि रहेगी, तब तक भी अगर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाता है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। तो यस, अगर आपका फाइनल ईयर रनिंग है, एग्जाम हो चुका है, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, कोई उसमें परेशानी आपको नहीं आएगी। ठीक है, एज की बात कर लेते हैं कि इसके लिए एज क्या होनी चाहिए। तो देखिए मैं आपको एज थोड़ा यहां पे दिखा देता हूं कि इसके लिए मिनिमम और मैक्सिमम एज क्या है।
मिनिमम एज यहां पे है 21 इयर्स और ये है गैर वर्दीधारी। आपको पता है दो प्रकार के पद होते हैं, वर्दीधारी और गैर वर्दीधारी। तो अगर गैर वर्दीधारी या जिनमें वर्दी नहीं रहती है उनके लिए बात करें तो 21 मिनिमम है, मैक्सिमम 40 है। और अगर वर्दीधारी पदों की बात करें तो मिनिमम 21 है और मैक्सिमम 33 इयर्स है। और आपकी डेट ऑफ बर्थ का जो कैलकुलेशन है वो इसके हिसाब से किया जाएगा। 1 जनवरी 2022 को आधार मानकर ये जो डेट है इसका आपको पालन करना है, इस हिसाब से कैलकुलेट करना है। लेकिन कैटेगरी वाइज भी रिलैक्सेशन होता है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। अगर अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, शासकीय निगम मंडल संस्था के कर्मचारी हैं, नगर सैनिक, दिव्यांगजन, महिलाएं हैं, महिलाओं में सभी आरक्षित अनारक्षित, तो आप 45 इयर्स तक इस परीक्षा को दे सकते हैं। मतलब आप समझें, जैसे महिलाओं की बात करें तो मिनिमम 21 इयर्स और मैक्सिमम 45 इयर्स, और बाकी जितने भी मैंने यहाँ पे एससी, एसटी, ओबीसी, इन सब के लिए मैक्सिमम 45 इयर्स रहेगा। और वर्दीधारी पदों हेतु जो है वो इन्हीं कैटेगरीज के लिए मैक्सिमम 38 इयर्स रहेगा। मतलब दोनों में 5 इयर्स का एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन आपको यहाँ पे मिलता है। ठीक है जी। फॉर्म भरने के लिए अगर आप मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं, अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, दिव्यांगजन हैं, तो आपके लिए फीस टू फिफ्टी रुपीज है। और मध्य प्रदेश के बाहर और शेष जितने भी बच्चे होंगे, विद्यार्थी होंगे, उनके लिए जो फीस है वो फाइव हंड्रेड रुपीज रहेगी, जो आप M P P S C dot N I C dot in की वेबसाइट पर जाकर इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। जैसा मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया कि इसके लिए आपका रोजगार कार्यालय जो है उसमें पंजीयन, जीवित पंजीयन अनिवार्य है, तो एक आप इसका ध्यान रखिएगा। और राज्य सेवा परीक्षा 2021 हेतु सभी स्नातक उत्तीर्ण या स्नातक के अंतिम वर्ष में अध्ययन, अध्ययनरत अभ्यर्थी भी पात्र हैं, जो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि फाइनल ईयर के जो बच्चे हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि इतनी चीजें क्लियर हो गई होंगी। एक बहुत बड़ा बदलाव इस बार जो किया गया है उसमें सबसे पहला यह है कि अभी तक 15 गुना वैकेंसी का 15 गुना विद्यार्थियों को चुना जाता था, इस बार 20 गुना विद्यार्थियों को चुना जाएगा। तो ये एक बड़ा चेंज है जो इस बार किया गया है। इसके अलावा इसके पहले हमेशा इंग्लिश मीडियम के प्रश्नों को जो आंसर होते थे या जो ऑप्शंस होते थे उसको माना जाता था। ये नियम में भी इस बार संशोधन किया गया है, हिंदी के हिसाब से सारी चीजें जो है मानी जाएंगी। तो ये एक बेसिक चीजें हैं जो मुझे लगता है कि आपको सारी चीजें समझ में आ गई होंगी कि इस नोटिफिकेशन में क्या-क्या है। बाकी अगर आप और डिटेल में पढ़ना चाहते हो और ज्यादा जानकारी देखना चाहते हो तो नोटिफिकेशन की लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, पीडीएफ सीधा आप डाउनलोड कर सकते हो। और जैसा मैंने कहा कि हम अब यूट्यूब पर ही MPPSC की स्पेशल क्लासेस स्टार्ट करने वाले हैं, तो WiNNERS MPPSC की यूट्यूब चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है और इस पर क्लासेस बहुत जल्द शुरू होंगी, सिलेबस सारी चीजों पर हम चर्चा करेंगे, तो इसको आप जरूर इससे जुड़ जाएं।
अगर आप घर बैठे बहुत अच्छी शानदार प्रिपरेशन करना चाहते हो indore के अनुभवी विषय विशेषज्ञों के माध्यम से घर बैठे डिजिटल बोर्ड पे बेहतरीन क्लास, तो ओनली वन ट्रिपल नाइन में आपको सारी क्लासेस भी मिलेंगी, notes, PDFs, video lectures, video को डाउनलोड करके देखने का option without internet, study material, test series, ये सारी सुविधाएं आपको मिलेंगी ओनली वन ट्रिपल नाइन में। आपको हम इसमें एक और शुरुआत में ऑफर दे सकते हैं, अगर जब आप पेमेंट करोगे तो अगर आप वहां पे AP ten, AP one zero coupon code का यूज करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट का और डिस्काउंट मिल जाएगा, मतलब इसमें और आपको दो हजार रुपए में टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो WiNNERS की ऐप डाउनलोड कर लीजिए, प्ले स्टोर पे जाइए, WiNNERS की ऐप इंस्टॉल कर लीजिए और पेड कोर्सेज में आपको MPPSC प्री का कंप्लीट ऑनलाइन कोर्स दिखेगा, वहीं पे पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा और पेमेंट करके आपको सारे लेक्चर, सारे मटेरियल सब मिल जाएंगे और अभी से उसी समय से आप अपनी पढ़ाई जो है शुरू कर सकते हैं WiNNERS के साथ। तो बस यही चीजें आपके साथ शेयर करनी थी। कमेंट करके जरूर बताइएगा कैसा लगा आपको ये वीडियो। अगर कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट जरूर करिएगा, उसको लेकर हम बनाएंगे। और सिलेबस को लेकर मैं पहले ही बोल चुका हूं कि सिलेबस को लेकर हम बहुत ही जल्द हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं वो इसको लेकर वीडियो बनाएंगे और आपको काफी बेहतर तरीके से समझाएंगे। और WiNNERS की MPPSC की यूट्यूब चैनल पर इसकी क्लासेस भी बहुत जल्द हम शुरू करेंगे और बहुत ही अच्छा कंटेंट आपको यूट्यूब पर भी हम देने का पूरा प्रयास करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, बस यही आपके साथ शेयर करना था। जय हिंद, वंदे मातरम। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, मेहनत करते रहिए, अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए। Take care.